राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज की रेसिपी है व्रत वाली लौकी की सब्जी। बिना तेल मसाले के ये सब्जी बनाएंगे। अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते तो भी इसे ट्राई कर सकते हैं और व्रत में तो इसे खा ही सकते हैं। जैसे नवरात्रि आ रहा है ना, तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप इसे लौकी की भुजिया भी कह सकते हैं। कोई मसाला नहीं जाएगा इसमें, फिर भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। और हम इसे प्रेशर कुकर में बनाएंगे जिससे ये बहुत जल्दी बन भी जाएगा। तो चलिए सब्जी बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक लौकी ले लिए हैं, इसे छील के कट कर लेंगे। तो पहले इसे छील लेंगे, उसके बाद धो के कट कर लेंगे। पतला पतला महीन महीन यहाँ पे हम इसे कट कर रहे हैं। वैसे आप इसे जिस भी शेप में चाहे जैसे भी चाहे कट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम पतला पतला हम कट किए हैं। और अब कुकर चढ़ाए हैं गैस पे, इसमें डालेंगे तेल। तो बस एक चम्मच तेल डालिएगा और सरसों तेल ले रहे हैं हम, जो भी तेल आप खाते हैं वो ले सकते हैं। आप घी में भी बना सकते हैं सब्जी को। आधा चम्मच यहाँ पे जीरा डाल दिए हैं, दो तेज़पत्ता डाल देंगे, दो साबुत लाल मिर्ची तोड़ के डाल देंगे। और तीखा आप जैसा पसंद करते हैं ना उस हिसाब से यहीं पे ये मिर्ची डाल दीजिएगा। इसे थोड़ा सा भून लेना है। उसके बाद यहीं पे हम डाल देंगे एक दो चुटकी के करीब हींग। तो बस एक दो चुटकी हींग डाल दिए हैं और मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद इसमें लौकी डाल देंगे जो कट करके हम रखे हुए हैं। और हमारे यहाँ लौकी को सजमन कहते हैं। आप बताइएगा आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है। बहुत जगह लौकी को घिया भी कहते हैं, पर हमारे यहाँ इसे सजमन कहा जाता है। तो बस यहाँ पे डाल दिए हैं कुकर में लौकी और इसे एक मिनट तक आप भून लीजिएगा। गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। चलाते हुए हम यहाँ पे भून लिए हैं। अब इसमें डाल देंगे व्रत वाली नमक और हल्दी पाउडर। तो बस यही डालना है, मसाले के नाम पे हल्दी नमक ही डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे स्लो और मीडियम के बीच रखिएगा, हाई नहीं रखिएगा। एक मिनट डेढ़ मिनट तक आप इसे भून लीजिए। अगर आपका लौकी खिंचा है ना तो इसमें पानी अपने आप छूटने लगेगा। आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी छूट गया है। थोड़ी देर के लिए हम इसे कवर कर देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देंगे। अगर लौकी मोटा वाला है ना, मोटा वाला बीज वाला जो लौकी होता है, अगर वो लौकी है तो उसमें से पानी नहीं छूटेगा। तो फिर आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा। पर यहाँ पे इस लौकी से बहुत अच्छे से पानी छूट गया, आप देख सकते हैं। तो इसी पानी में ये लौकी पक भी जाएगा, हम इसमें ऊपर से पानी नहीं डालेंगे। अगर आपका मोटा वाला लौकी है ना तो थोड़ा सा यहाँ पे पानी डाल दीजिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा। अब इसे हम बंद कर देंगे और बंद करके दो सीटी हमें लगाना है। और गैस का फ्लेम मीडियम स्लो के बीच ही रखिएगा, हाई नहीं रखिएगा, क्योंकि इसमें पानी नहीं डाले हैं ना, तो अगर हाई गैस के फ्लेम पे पकाएंगे तो ये जल सकता है। यहाँ पे दो सीटी लग गया है, गैस बंद कर देंगे। प्रेशर को खुद से निकलने दिए हैं, ठंडा हो गया है तो अब हम इसे चेक कर लेंगे। और यहाँ पे ये जो तेज पत्ता है ना, इसका काम हो चुका है तो इसे हटा दीजिए।
और मिक्स कर लीजिए। अगर ज़्यादा पानी छूट गया है ना तो गैस ऑन करके ये पानी को हम सुखा देंगे एक दो मिनट के लिए। हाई गैस के फ्लेम पे आप पका लेंगे ना तो ये पानी सूख जाएगा। आप चाहे तो ग्रेवी रख भी सकते हैं। हम यहाँ पे ग्रेवी सुखा दिए हैं और अब इसमें डाल देंगे कटे हुए धनिया का पत्ता। अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। गैस बंद कर दिए हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी व्रत वाली लौकी की सब्ज़ी बनके तैयार है, सर्व कर लेंगे। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये सब्ज़ी चावल रोटी किसी के साथ भी आप खाएंगे ना तो मज़ा आ जाएगा। और हाँ, अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं ना तो तीखा वाला हरी मिर्ची डाल सकते हैं इसमें। तो बस सब्ज़ी यहाँ पे हम सर्व कर लिए हैं। ज़रूर बनाइएगा एक बार और बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। रेसिपी अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का बटन प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। थैंक यू. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।